अस्सलाम dairy farmers भाइयों, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे। जनाब आपका दोस्त, आपका भाई dairy farmer बिलाल अहमद और आप इस वक्त देख रहे हैं hybrid farming dairy channel. ठीक हो गया भाई। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोगों ने एक मुहिम शुरू की हुई है कि हमारे dairy farmers भाइयों को हम लोगों ने ख़ुद कफ़ील बनाना है कि वो ख़ुद इस काबिल हो जाएं कि जनाब वो अपना ख़ुद का Wanda बनाएं और fattening Wanda भी, milking Wanda भी, इसके अलावा काफ स्टार्टर भी। ठीक हो गया। इसके अलावा जनाब के वो मेडिसन वगैरह भी थोड़ी बहुत उनको how now देनी है हम लोगों ने। जो नए dairy farmers हैं उनको भी हम लोगों ने गाइड करना है और जो पुराने dairy farmers हैं वो बड़े लेवल पे जो काम कर रहे हैं उन लोगों को हमने ऐसे ऐसे तरीके बताने हैं कि जनाब वो कम से कम पैसा ख़र्च करके ज़्यादा से ज़्यादा रिज़ल्ट कैसे ले सकते हैं, प्रॉपर मैनेजमेंट। ठीक हो गया। इसमें आप लोगों को मैं ये सारा कुछ सिखाऊंगा इंशाल्लाह आने वाली वीडियोस में। इंशाल्लाह मैं बहुत जल्द fattening Wanda और इसके बाद फिर milking वंडे की वीडियो दूंगा। आप सब लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप तक मेरी ये वीडियो पहुंचती रहें और अपने दूसरे dairy farmers भाइयों तक भी ये वीडियो पहुंचाएं और उन्हें भी इस मुहिम का हिस्सा बनाएं। तो इसके बाद हम बात करते हैं आज की इस वीडियो के बारे में। आज की इस वीडियो का जो हमारा टॉपिक है, Red Alert है, वो Siberian हवाएं हैं। तमाम dairy farmers भाइयों के लिए एक Red Alert है, एक बैड न्यूज़ है कि Siberian हवाएं जो कि बहुत ही ख़तरनाक किस्म की हवाएं होती हैं। साइबेरिया एक सर्द तरीन इलाका है, उधर मनफी में टेम्परेचर रहता है हर वक्त और बर्फ़बारी होती रहती है, जो कि Siberian हवाओं ने हमारे ख़ित्ते का रुख कर लिया है और इस वक्त वो हवाएं हमारे ख़ित्ते में पहुंच चुकी हैं और उनकी उस लहर ने जनाब शिद्दत इख्तियार कर ली है। छब्बीस तारीख़ से ये जनाब इस ख़ित्ते में इनका आगाज़ हुआ है। इन इस लहर ने शिद्दत पकड़ी है और ये आगे मज़ीद अभी चलने वाली है। सताईस, अट्ठाईस, उनतीस, अट्ठाईस और उनतीस को तो ये लहर और इससे भी ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर लेगी। ठीक हो गया। और ये Pakistan से होते हुए आगे India और फिर ये ऐसे आगे चलती जानी है और ये इसका काफ़ी दिन दौरानिया चलने वाला है। ये काफ़ी बड़ी लहर है और जो कि बहुत ही ख़तरनाक साबित हो सकती है हमारे dairy farmers भाइयों के लिए, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि हमारा इलाका जो है ये थोड़ा गर्म इलाका है, इतना सर्द इलाका नहीं है। और ये लहर इतनी ख़तरनाक है कि टेम्परेचर एक डिग्री, दो डिग्री, बल्कि अट्ठाईस और उनतीस तारीख़ को तो ख़दशा है कि टेम्परेचर हो सकता है कि माइनस में भी चला जा सकता है, माइनस वन, माइनस टू भी डिग्री टेम्परेचर हो सकता है। ये पिछले ये सर्दी पिछले फिफ्टी टू ईयर का जो है ना रिकॉर्ड वो तोड़ने वाली है। ये इतनी सर्दी हो जानी है हमारे इस इलाके में, टेम्परेचर इतना डिक्रीज़ हो जाना है कि पिछले ਬਵੰਜਾ सालों का जो।
रिकॉर्ड है ना वो सर्दी का, वो इस दफ़ा वो टूट जाना है। तो जैसा कि हम, मैं पहले भी बता चुका हूँ कि हम थोड़ा गर्म इलाके के रहने वाले हैं और हमारे लिए ये सर्द हवाएँ ये न्यू होंगी। पहले हम लोगों ने ऐसी हवाएँ बर्दाश्त नहीं की होंगी, हमने, हमारे जानवरों ने। तो इसमें हमें क्या करना चाहिए? हमारी मेन मकसद जो इस वीडियो का है कि वो हमें इन दिनों हमें क्या करना चाहिए, क्या एहतियात करनी चाहिए, क्या इकदाम उठाने चाहिए कि हम इन हवाओं की शिद्दत से बच सकें और हमारे जानवर भी बच सकें। कहते हैं कि इन हवाओं की शिद्दत से बचा कैसे जा सकता है, इनके ख़तरनाक असरात से कैसे बचा जा सकता है। लेकिन अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे अगर हमारे कोई जानवर कोई इस हवाओं का शिद्दत की मतलब असरात उस पर हो जाते हैं, इनका शिकार हो जाता है, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा कि उनका इलाज कैसे करना है। तो मेरे भाई जो हमें सबसे पहले काम करना है वो हमें शेड की मैनेजमेंट करनी है और शेड की मैनेजमेंट हमें इस तरह से करनी है कि उसमें से जनाब हवा ना गुज़रे, बिल्कुल हवा को हमने रोकना है। और अगर जिनके शेड खुले हैं वो क्या करें, वो तरपाल वगैरह का इंतज़ाम करें और तरपाल वगैरह लगा के अपने शेड को हवाओं से बचाएं ताकि इन ख़तरनाक किस्म की हवाओं से अपने जानवर को बचा सकें। क्योंकि ना ये हवा इतनी सर्द है कि ये जानवर को सांस की बीमारियों के अलावा दमा और तेज़ बुखार, pneumonia और इसके अलावा इवन के ये इतनी ख़तरनाक हैं कि कमज़ोर जानवर, हमारे जो कमज़ोर जानवर हैं ना, छोटी बछड़ियाँ कटड़ियाँ जो कमज़ोर हैं या बड़े जानवर जो कमज़ोर हैं, वो उनकी मौत भी वाक़ हो सकती है। ये इतना ख़तरनाक हवाएँ हैं कि टेम्परेचर आपको मैं बता रहा हूँ कि माइनस में चला जाने का भी ख़दशा है। तो इस सारी सूरत हाल में हमें अपने जानवरों की एहतियात करनी चाहिए। एक तो हमें शेड को कंप्लीट हमने एयर टाइट करना है, हवा का बंदोबस्त हमने रोकना है हवा को। दूसरा हम लोगों पहले क्या करते थे कि जैसे मैं आपको बता चुका हूँ कि जानवर को बाहर आपने शेड से नहीं निकालना। पहले तो हम जानवर को दिन के वक्त बाहर निकाल देते थे ना शेड से, लेकिन अब हम लोगों ने जानवर को दिन में भी और रात में भी शेड के अंदर ही रखना है। ठीक हो गया। और ये मैं आप लोगों को वार्निंग दे रहा हूँ कि आप लोगों ने बाहर नहीं निकालना। ठीक हो गया। ये नुकसानदेह हैं जानवरों के लिए। आपके जानवर मरे ना तो इतने कमज़ोर हो जाएंगे कि आप लोग सोच भी नहीं सकते, ये इतनी ख़तरनाक हवाएँ हैं। और इसके अलावा छोटे बछड़े कटड़े जो हैं इनका तो बिल्कुल आप एहतियात करें, इनका बिल्कुल ख़याल करें। आप इनके नीचे से जगह भी खुश्क करें, आली वगैरह डाल के, जैसे हम लोग झटका तरीका कहते हैं कि आली वगैरह नीचे डाल देते हैं, जानवर की गोबर नीचे से उठा के जगह खुश्क रखें, उनको तेज़ हवाओं से बचाएं। जैसे हम लोग अपनी एहतियात करते हैं, हमें सर्दी लगती है, बिल्कुल जानवरों को भी इसी तरह से सर्दी लगती है और हमें उनकी भी इसी तरह से एहतियात करनी है। जब हम अपनी तरह अपने जानवरों का ख़्याल रखेंगे तो ज़ाहिर सी बात है हम तभी कामयाब बिजनेसमैन बन सकेंगे। इसके बाद आते हैं कि उन्हें इस मौसम में ख़ुराक क्या दें कि वो सर्दी बर्दाश्त कर सकें। तो इस मौसम में कोशिश करें कि उन्हें ना ज़्यादा खुश्क चारा दिया जाए। खुश्क चारे से एक तो वो पेशाब कम करती हैं और जिसकी वजह से शेड के अंदर कीचड़ कम होगा, दूसरा वो चारा हवा सर्दी में अच्छा होता है, ठीक हो गया। आप लोग रोड ग्रास है, साइलेज, इसका ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। सब्ज़ चारा जो बरसीम वगैरह है उसका कम इस्तेमाल करें एक दफ़ा। और उसमें अगर आपके पास है नहीं कोई सोर्स है, साइलेज का है का नहीं सोर्स है, तो आप लोग क्या करें कि बरसीम वगैरह में थोड़े तूड़ी जो है तूड़ी वो ज़्यादा मिकदार में डालें, ठीक हो गया। और Wanda वगैरह उसके ऊपर डालें ताकि वो तूड़ी वो खुश्क होती है वो खाएँ और, और इसके अलावा जब वो गर्म Wanda खाएंगी तो वो टेम्परेचर को थोड़ा मेंटेन करने में उसे हेल्प मिलेगी। इसके अलावा आप लोग अपने जानवरों को गुड़ वगैरह दें, रोज़ डेली बेस पे दें, ठीक हो गया। छोटे बछड़े कटरों को तो आप गुड़ को पीस के उसमें सौंफ वगैरह डाल के, ज़ीरा डाल के, हरियाई डाल के उसे वो थोड़ा थोड़ा दें सारे छोटे बछड़ों कटरों को। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक हमें इससे महफूज रखे और हमारे जानवरों को भी महफूज रखे। आप सब भाइयों का बहुत बहुत शुक्रिया मेरी वीडियो देखने के लिए। ये बेसिकली आप लोगों के फ़ायदे के लिए ही मैंने बनाई है। अब इसके अलावा आप लोगों की जो ज़िम्मेदारी बनती है वो ये है कि जिन गरीब dairy farmers के पास मतलब ये इंटरनेट की फैसिलिटी नहीं है, वो नहीं ये सब चीज़ें सुनते, उन्हें इन सब चीज़ों का नहीं पता। आपकी ये ज़िम्मेदारी है कि अपने अड़ोस पड़ोस में dairy farmers को, उन किसान भाइयों को बताएं कि वो अपने जानवरों को इस तरह सर्दी से बचाएं। इसके अलावा आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुपों में शेयर करें, जो आपके dairy farmers जानने वाले हैं उन तक पहुंचाएं कि जनाब ये सर्दी की लहर आ चुकी है, इससे हम लोगों ने किस तरह बचना है, ठीक हो गया। ओके भाई, अल्लाह हाफिज़। अपना भी ख्याल रखिए, अपने बच्चों का भी ख्याल रखें, अपने जानवरों का भी ख्याल रखें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मैं जो अपनी नेक्स्ट वीडियो आने वाली डालने वाला हूँ जानवरों की फीडिंग पे, तो वो आप तक पहुँच सके।